नमस्कार जी स्वागत है आपका हमारे खाष प्रोग्राम है जिसका नाम है इसलाम धर्म की सच्चाई जैसा कि पहले भी हम अपने चनल के माध्यं से सभी धर्मों की सच्चाई दिखा चुके हैं हमारा उद्धेस है कि धर्म के नाम पर जो पाखंड फैला हुआ है उसमें लोगों को जागरुकता फैले। इसी के साथ हम इसलाम धर्म पे चर्चा करेंगे और जानेंगे कि क्या इसलाम धर्म जो वक्ति विधी चल रही है क्या वो सही है। क्या इसलाम धर्म में चलने वाली सभी साधना से मानों का कल्याड हो सकता है। इसी चर्चा में हमारे साथ है डाक्टर सैजाद खान इन से हम चर्चा करेंगे इसलाम धर्म के विश्युच motherf TED के फोलो करते थे लेकिन अब ये संथर राम पालिए के भक्त बन चुके हैं। और इनसे जानेंगे कि इतना बड़ा परिवर्तन कैसे कब और क्यों हुआ हमारे साथ हैं डॉक्टर साइजाद खान साइजाद खान जी स्वागा थे आपका हमारे खास प्रोग्राम में नमस्कार सर बहुत बहुत धन्यवाद आपने में अपने चैनल वे इन्वाइट किया मेरा नाम डॉक्टर मुहमद सहजाद खान है और मैं गुडगावा से बिलोंग करता हूँ और मैं डॉक्टर हूँ और मैं पहले इसलाम धरम की सारी रिती रिवाजों को मानता था बट अराज के दुआरा बताए हुए घ्यान को अधार बनाकर उनके बताए हुए भक्ती मारक को अधार बनाकर मैं साधना उस खुदा की अबादत कर रहा हूँ सर मेरा आपसे पहले सवाल है कि आपने इसलाम धरम छोड़ा क्यों हूँ? सबसे पहले तो सर में आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने इसलाम धरम नहीं छोड़ा मेरा पिछला जो इंट्रू चला था उसमें भी बहुत से कमेंट्स ये आये थे हमारे पास में कि मैंने इसलाम धरम को नहीं छोड़ा मैंने इसलाम धर्म को नहीं छोड़ा मैंने इसलाम धर्म की जो अंदर चल रही गलत साधना को छोड़ा है इसलाम धर्म के अंदर जो बताएगे गलत जो मुल्लवी शाब काजियों ने जो हमें गलत रास्ता जो तैकर दे रखा था उसको छोड़ा है तो सर फिर आपने संत रामपाल जी को ही अपना गुरू क्यों बनाया भारत में तो करोड गुरू हैं सर संत्रामपाल जी महराज को गुरू बनाने का सबसे बड़ा रीजन ये है कि संत्रामपाल जी महराज ही वो बाख़बर है जिसके बारे में कुरान सरीव में सूरत फुरकान आयत नंबर 52 से 69 में बताया गया है संत्रामपाल जी महराज ने ही उस कलाम पाक का सबसे जो गहरा रहश्य ग्यान था वो सब जनता के सामने दिया बताया संत्रामपाल जी महराज ही वो बाख़बर है जिनोंने उस परवर्दिगार के बारे में बताया कि वो परवर्दिगार कौन है वो खुदा कौन है उसको इबादत करने का तरीका क्या है तो आपको क्या लगता है कि अभी जो इसलाम धर्म सबसे बड़ा धर्म माना जाता है दूसरे नमबर का सबसे बड़ा धर्म माना जाता है क्या वो लोगों को पता नहीं है कि कौन बाख़वर है और क्या बक्ती जो चल रही है वो गलत है Actually क्या है ना कि सर जो मुस्लिम धरम के जितने भी समाज के लोग है वो अधिकतर क्या थे पहले ऐशिक्षित थे जैसे ये शिक्षा आई है शिक्षा आने के बाद ही सब को पता चलेगा कि वास्तम में ही संत्रामपल जी महराज वो बाख़बर है जिन्हों ने कुरान सरीफ के बारे में सचा ग्यान जो कुरान सरीफ का है वो संतरामपल जी महराज ने ही बताया है अभी तक जितने भी मोलवी साव काजियों ने बच्चा पढ़ने की बज़ाए बच्चे को मदर से भेजा जाता था जिसमें अर्बी और उर्दू को पढ़ाया जाता था बट सिक्सा आने से क्या हुआ कि हमें हिंदी और इंगलिस की भी नौलिज हुई है इंगलिस और हिंदी की नौलिज होने के बाद ही हमें पता चला कि कुरान सरीफ हमें किस तरफ किस का आदेश दे रही है कुरान सरीफ बोलने वाला खुदा किस बाखवर के बारे में बता रहा है उस बाखवर के बारे में वो बोल रहा है कि उसके बारे में किसी उस खुदा के बारे में किसी बाखवर से पूछ कर देखो वास्तम में वो खुदा कौन है उस खुदा की अबादत करने का तरीका क्या है उस खुदा को पाने का रास्ता क्या है ज़ी ये सारी बाते बताएगा वो बात खबर अब पूरे हिंदू आपने क्या कि आमेर से कि कितने गुरू हैं यहां पर जितने बी गुरू हैं रहो पुवित्र हिंडु समाज में मुुस्ली अधाया को पूज में क्या करते हैं को कि ब्रह्मा जी की पूझा बता देता पूझा को कहता है अधमेर यी on मजार की चदर बोल दो यह उट पटांग सिस्टम जो बताए गए फिर उसके बाद में किसी भी गुरू के पास जब वो कहते हैं कि तुम्हारे पिछले जनम का प्रारब्द का करम है यह तो तुम्हें भोगना पड़ेगा सबसे पहले बात में यह बताना चाहता हूं कि जितन संत्रामपाल जी महराज से पहले गुरू आए है या गुरू है या परजेंट में भी संत्रामपाल जी महराज के अलावा जितने भी गुरू है उन्होंने किसी ने यह नहीं बताया कि कबीर ही वो भगवान है कबीर साहिब ही वो खुदा है कबीर साहिब ही वो तो सर मेरा आपसे मैं आपको रोगना चाहूंगा मुझे आप ये बताए कि जो कुरान में लिखा है क्या कुरान में लिखे हुए चीजों को मुस्लाम इसलाम फॉलो नहीं कर रहा है गया नए कुरान सरीफ में सर कैसे कह सकते हो कुरान सबसे पवितर धरम माना जाता है और कुरान के अकोर्डिंगी भक्ती की जा रही है अबादत की जा रही है तो आप ये कैसे सिद्ध करोगी कुरान में जो लिखा है वो असली अल्ला की अबादत नहीं है या आल्ला की अबात नहीं है सर्पवितर पुस्तक जो कुरान सरीफ है जो इसलाम धरम के अंदर नाजिल हुई है और वो पूरी इंसानियत के लिए है बहुत से मुस्लिम भाई ये कहते हैं कि ये हमारी आस्मानी किताब है ठीक है आस्मानी किताब है उस खुदा ने कुरान सरीफ के दोरा इंसानियत के लिए इस जहान में दे दी अब कोश्चन ये उठता है कि वास्तम में कुरान सरीफ कलाम पाक जो है कुरान मजीद जो है उसमें लिखा क्या है कुरान सरीफ के अंदर कहीं भी किसी भी परकार की कुर्बानी कहीं भी किसी भी परकार के जानवरों की कुरुबानी का जिकर नहीं है कुरान सरीफ के अंदर ये नहीं है कि आप जो है जो आज के टाइम में मुस्लिम समाज के अंदर चल रहा है जो मुस्लिम समाज जो आज के टाइम में एक अथेंटिक ये बना के चले हैं कि जो चीज वो कर रहे हैं वो वाकिमी कुरान सरीफ के अंदर लिखा है अब आने वाले समय में जो भी त्योहर आ रहे हैं त्योहर पर एक त्योहर बना दिया खीर का एक त्योहर बना दिया बकरे का अब बकरे का जो तिहार बनाया है वो कुरान सरीफ के अंदर बताया गया है कि कुरान सरीफ में ये बोला गया बताया है कि जैसे मोलवी साबों की सुनो तो मोलवी साब तो ये कहते है कि हमारी कुरान सरीफ में बोला गया है कि बकरी की कुर्बानी दो कहीं भी एक आयत में आप ये बता दो किसी भी आयत के अंदर आप ये बता दो कि कुरान सरीफ के अंदर ये लिखा है कि इस जानवर की कुर्बानी दी जाएगी कुरान में तो लिखा है ना कि अल्ला ने दिया है कि इतने जानवर हमने आपके लिए दिये हैं इतने खुरवा ले दिये हैं तो इस तरह से ही तो कुरान में जो जी जानवरों की जो अत्या बक्रों की या उन्ट की जो बलिदी जाती है तभी तो लोग कर रहें नहीं क्यों करेंगे इस पाप को कुरान सरीफ की जो आयते हैं उनका तर्जुमा जिस परकार से ये तर्जुमा कारों ने किया है ये तर्जुमा नहीं है तो मतलब क्या अल्ला का आदेश नहीं है कि ये बक्रे के बली दो या अब वही सर यही मैं आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से सबी मुस्लिम भाईयों को यह बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले हमें यह समझने की जरूरत है कि वास्तम में हमारी किताब कुरान सरीफ हमें क्या कह रही है सबसे पहले हमें ये समझने की जरुरत है कि वास्तम में वो खुदा कौन है जिसके बारे में कुरान सरीफ को बोन ले वाला खुदा ये कह रहा है कि जिसने आसमान और जो कुछ जमीन इसके दर्मियान है इसको छे दिन में बनाया और साथवे दिन तकत पर जा विरा जा उस खुदा के बारे में उस परवर्दिगार के बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो यदि कुरान सरीफ को बोन ले वाला ही खुदा वो फ्रुम वो परवर्दिगार है तो वो किसी बाखबर की तरफ संकेत नहीं करता मतलब यहां पे मैं आपको रुकना चाहूँगा क्या कुरान का ग्यान दाता जुसने कुरान बोलिया वो अल्ला नहीं है अगर कुरान सरीफ के ग्यान दाता को ही आप अल्ला समझते हो या जिस तरह मुसलिमान भाई ये कहते हैं कि फवितर जो कुरान मजीद है ये खुदा की जुबान है या खुदा का बोला हुआ ग्यान है तो वो खुदा ये भी तो कह सकता है कि वह बाखबर मैं हूँ या मुहमद जिसने आसमान और जमीन जो कुछ इसके दर्मियान है उसको बनाया वो खुदा मैं हूँ उसको बोलने में क्या दिक्त थी ये वो डारेक्शन क्यूं दे रहे हैं कि जी भई उस बाखबर से पूछ कर देखो तो इससे क्या थाबित होता है इससे यही साबित होता है कि गॉरान सरीफ को बोलने वाला खुदा वो कभी भी आपने आपको वो परवर्दिगार वो खुदा का दर्जा नहीं दे रहा जिसके लिए मुसलिम भाईयों को बैस इतना ही समझने की दे रहे कि वास्ताम में वो खुदा कोन है वो खुदा कबीर है जो कि बाख़वर संतरामपल जी महराज ने इस पिर्थी पर आके और ये कुरान सरीफ का गहरा ग्यान हम सभी मुस्लिम भाईयों के सामने रखा सर जिस टरहे से आप बात कर रहे हो कि कुरान का ग्यान दाता अल्ला नहीं है और अल्ला कोई और है तो आपको क्या लगता है इस तरह से विवाद नहीं होगा कि जो इसलाम धरा में इतने बड़े बड़े मौल्बी थी हैं मुहम्मद जी हुए हैं जो आपके पेगंबर वगर तो उस पर बाबाल बहुत जल्दी खड़ा हो जाता है मैं यह नहीं कहता कि मेरी बातों से रबाबाल पैदा करो मैं सिर्फ यह कहता हूँ कि QURAN सरीफ को बोलने वाला खुदा क्या कह रहा है हमें कुरान सरीफ के अकोर्डिंग चलना है ना कि कुरान सरीफ के अलावा चलना है हमें एक कलाम जब कुरान सरीफ हमारे उपर नाजिल की गई थी तो मुहम्मद साब ने कहा है कि ये पूरी इनसानियत के लिए नाजिल की गई है तो ये जरूरी नहीं है कि एक केवल मुस्लिम समाज ही इस चीज़ को फोलो करे ये हर कोई धर्म के बंदे इस चीज़ को फोलो कर सकते हैं कि वास्तम में वो खुदा कौन है सबसे पहले हमें ये पता लगाना है कि खुदा कौन है खुदा ऐजे मिसाल के तोर पे मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत से मुसल्मान ये कहते है कि हम कुरान सरीफ के अलावा किसी और किताब को नहीं मानेंगे या किसी और किताब के ग्यान को नहीं सुनेंगे जैसे पवितर गीता जी चारोवेद ये सास्तर जितने भी हैं मुसलिम समाज के जितने भी मौलवी है या जो भी एक परसन है वो ये कहता है कि ये हमारे धर्म की किताब नहीं हम इनको नहीं पढ़ेंगे मेरे भाई मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि खुदा वो कबीर खुदा जो है एक मिसाल के तोर पर एक सर्टिफिकेट है और वो सर्टिफिकेट के लिए आपको सारे सब्जेक्ट को पास करना पड़ेगा तब ही जाके आपको वो सर्टिफिकेट मिलेगा मैं आपसे जानना चाहूंगा कुरान में कहां लिखा है कि कबीर खुदा है कबीर अल्ला है बहुत सी जगह लिखा है जैसे आपको हमने पहले भी बता रखे है इसके बारे में भी बहुत से बार जिकर हो चुका है बहुत सी बार आप लोगों को बता चुके हम कि कहीं भी कबीर सब्द का अर्थ आता है कबीरन खबीरन वो अपने बंदों के गुनाहों से खबरदार है या फिर कबीर है बड़ा है, महरबान है वो दिखाई देने वाला है सुनने वाला है, जानने वाला है तो इसका रथ क्या है कि क्या ये कबीर खुदा जो है दिखाई देने वाला दिखता है जबी तो दिखाई देने वाला है सुनता है जबी तो सुनाई देने वाला है फिर आप उसको बोल देते हो मौलवी साब काजी ये बोल देते हैं कि जी वो तो निराकार है वो तो बैजून है बैजून आदमी कभी भी दिखाई नहीं देता निराकार आदमी को कभी सुनाई नहीं देता तो हमें क्या पता कि χुदा जो है इनसानी रोप में है या मेल है या फीमेल है या फिर कुछ और है या वो दिखाई देगा कि नहीं देगा इस सारी चीजों का ग्यान जो बाख़वर संट रामपालजी महराज थे उन्हों ने हमें बताया तब हमें पता लगा कि वाक्य में ही कबीर खुदा है और उसकी इबादत करने का तरीका भी संतरामपाल जी महराज ने ही बता रखा है बहुत से मुस्लिम कहते हैं कि नमाज ही वो एक ऐसी पूजा है जिससे हम खुदा के उस जन्नत में चले जाएंगे जहां से जाने के बाद इस संसार में दुबारा नी आएंगे तो क्या नमाज ही वो सबक है इसकी जानकारी लेनी चाहिए बैस हमें ये पता होना चाहिए कि नमाज वाक्य में ही वो इबादत करने का तरीका जिसको पढ़ने के बाद हम जन्नत में चले जाएंगे एक तरफ तो कहते हैं खुदा निराकार है दूसरी तरफ कहते हैं कि खुदा हमें कयामत के दिन मिलेगा तो खुदा जब निराकार है तो कयामत के दिन हमें कौन मिलेगा पिर एक तरफ कहते हैं कि हम एक बर कबर में जाने के बाद में जब हमारा इंतकाल हो जाता है और हमें कबर में दफना दिया जाता है इंतकाल होने के बाद में जब हम कबरिस्तान में होते हैं कहते हैं कि हम कयामत के दिन उठेंगे जबकि वास्तम में ग्यान जो बाख़बर संतरामपाल जी महराज ने हमें दिया है वो यह है कि हमें 84 लाख योनिया तो भोगनी ही पड़ेंगी चा हम हिंदू है चा मुसलिम है चा सिक है चा इसाई है खुदा ने धरम नहीं बनाया धरम तो केवल इनसान नहीं बनाया और इनको फोलो कर रहे हैं खुदा ने एक इनसान को बनाया और इनसान को इसलिए बनाया कि ये एक मनुश्य जनम इसलिए मिला ताकि इसी मनुश्य जनम के अंदर हम अच्छे और बुरे की पहचान करके खु उस जन्नत में चले जाएं, जहां जाने के बाद इस सैतानी लोक में हम नहीं आ सकते। एक ये तरीका है जो बाख़बर संत रामपाल जी महराज ने हमें बताया है। सर मेरा एक सवाल जी है कि अगर कोई मस्लिम भाई या मस्लिम समाज का विक्ति कहता है। जब कुरान का ग्यान दाता भग़वान नहीं है जिसको कुरान ने बोली ओथ तो फिर वो कौन है। इस टोपिक को आप अगर कोई भी मुसलिम भाई या बहन या कोई भी मुसलिम बिरादरी अगर इस टोपिक को समझना चाहते हैं तो सबसे पहले मैंना आपको एक बात और बताए थी कि खुदा के बारे में जानने के लिए आपको सभी किताबों का पढ़ना पढ़ेगा पवित्र हिंदू समाज के अंदर जितने भी गुरुएं यह कहते हैं कि ये जो गीता जी ऐथेंटिक है गीता जी अथेंटिक है तो गीता जी को बोलने वाला खुद बरम ये कह रहा है कि उस प्रमपिता परमेश्वर की सरन में जरजुन जिसकी सरन में मैं भी उँ इसके दिन में बनाया और साथवे दिन तकत पर जा विराजा उसके बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो वो नहीं जानता वो तो साप मना कर रहा है वो नहीं जानता कि वो बाख़बर कौन है वो खुदा के बारे में बताएगा उस बाख़बर की तलास करो तो हमें गीता में बोला गया है ततौ दर्शी संत की तलासकर और कुरान सरीप में बोला गया है कि उस बाखभर की तलासकर जो तुझे खुदा के बारे में बताए, खुदा की इभादत करने का तरीका बताएगा है, और वह बाख़बर संत-रामपल जी माराद Знаज है जिनों वास्तम में ही खुदा का तरीका और खुदा के इबादत करने का तरीका बताया है जितनी भी मुस्लिम भाई या जितनी भी मुस्लिम बिरादरी जो मुस्लिम धरम के समुदाए के लोग हैं इस वीडियो को देख रहे हैं कम से कम एक चीज का अनुमा लगा के चली कि वास्तम म वो खुदा है भी के नहीं है इतना तो हम पता कर सकते हैं यदि है तो उसको साबित करो जैसे आज हम इस चीज़ को साबित कर रहे हैं कुरान मजीद के दुआरा कि कुरान सरीफ के अंदर या कुरान मजीद के अंदर उस खुदा जो खुदा قرآن صریف کو بول رہا ہے قرآن صریف جس خدا کی عبادت بتائی گئی ہے قرآن صریف کو بولنے والا خدا محمد صاحب کو کہہ رہا ہے کہ اس کے بارے میں کسی باخبر سے پوچھ کر دیکھو جو خدا نے جس خدا نے پورے جہان کو بنایا آسمان اور زمین جو کچھ اس کے درمیان اس کو چھہ دن میں بنایا اور ساتھوے دن تقت پر جا وی راجہ اس کے بارے میں کسی باخبر سے پوچھ کر دیکھو باخبر اسے کہتے ہیں کہ جو خدا کے بارے میں صحیح صحیح جانکاری صحیح عبادت کرنے کا طریقہ اور صحیح واسطم میں ہی خدا کے بارے میں صحیح پریباسہ جو ہمیں بتائے اسے باخبر کہتے ہیں اسے باخبر بول دو تتو درشی سنت بول دو اس ورحی سکتی بول دو رہنوما بول دو یا اوتار بول دو یا پیغمبر بول دو یا خدا کا بتایا ہوا دوت بول دو خدا کا بھیجا ہوا دوت بول دو یہ ساری چیزی باخبر کی ڈیفینیشن ہوتی ہے اس کے علاوہ باخبر کی کوئی ڈیفینیشن نہیں اور جو باخبر آج کے ٹائم میں سنت رامپال جی محراد ہیں ان کے علاوہ اس پرتھیو پر تو کیا پورے برمانڈ میں کوئی نہیں ہے سر اسی سے جڑا ہمارا سوال ہے کہ اسلام دھرم میں تو محمد جی کے بات تو کوئی بتایا ہی نہیں گیا کہ کوئی دوسرا پیغمبر آئے گا محمد جی کو انتم پیغمبر بتایا گیا ہے تو آپ اسلام کے لوگ مسلم دھرم کے لوگ کیسے مانیں گے کہ سنت رامپال جی واقعبر ہیں کیونکہ وہ پہلے ہی مان سکے ہیں کہ محمد جی انتم پیغمبر تھے سر اکورڈنگ ٹو مسلم سمودائے کے انسار یدی دیکھا جائے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو انتم پیغمبر تھے بٹ آپ یہ کہہ رہے ہو کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ مسلم جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے ان کے علاوہ ان کے آگے کوئی پیغمبر نہیں آیا اس کا ریزن یہ ہے کہ سر محمد صاحب نے کے دوارہ جو گیان بتایا گیا تھا یا محمد صاحب نے اتنا گہرہ گیان آج تک ہمیں نہیں بتایا محمد صاحب جو عبادت کا طریقہ محمد صاحب نے اپنایا تھا اس عبادت کے طریقے کو پورے مسلم لو اپناتا آ رہا ہے پورا مسلم کنٹری اپناتی آ رہی ہے بٹ جو گیان سنت رامپال جی باقعبر سنت رامپال جی مہاراز نے ہمیں بتایا اسے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جس گیان کے جس گیان کے بارے میں محمد صاحب کو بھی نہیں پتا تھا جس خدا کے بارے میں محمد صاحب کو بھی نہیں پتا تھا جس خدا کو محمد صاحب خدا مان کر عبادت کر رہے تھے ان کی سچائی کے بارے میں محمد صاحب کو بھی نہیں پتا تھا وہ اس کے بارے میں باقعبر سنت رامپال جی مہاراز نے ہمیں بتایا ہے تو اسے یہ ثابت ہوتا ہے कि वास्तम में आज के टाइम में कोई अगर पैगंबर है आज के टाइम में कोई इश्वेरिय सक्ति है या अवतार है तो वो बाख़वर संतरामपाल जी महराज हैं जिनोंने वास्तम में ही खुदा का असली परिभासा बताई है सर मुस्लिम समाज में एक धर्णा बनी हुए है कि पुनर जनम नहीं होता है जबकि और धर्मों में आसंतरामपाल जी ने भी बताया है डक्टर जाकर नाइक की डिवेट में कि जो इसलाम धर्म की जो एमानता है कि पुनर जनम नहीं होता है ये गलत है पुनर जनम होता है तो सर आप बताए वास्ता क्या है अकोर्डिंग टू कुरान मजीद अगर चला जाए तो कुरान मजीद में कहीं भी ये नहीं लिकरा कि पुरान जनम नहीं होता है ठीक है दूसरी बात ये अगर वास्ता में पुनर परके उपर बैठके उपर गए थे वहां जब नमाज के लिए बोला गया था उनको तो वहां पर हज़रत इबरहाईम आदम आदम अलेशलाम मिले थे जब पुरदर्णम नहीं होता है तो वह पहुँच कैसे गए उनका भी तो कबल खुलेंगी और कयामत के दिन सबका हिसाब किताब होगा तो कयामत से पहले वो वहां पहुँच कैसे गए हजरत मुम्मद साब की जीवनी जो हमारे बाख़बर संतरामपाल जी महराज ने पुरी जनता को दिखाई है उसमें आप देखो उसको पढ़के नहीं और तो कयामत आई नहीं तो उससे पहले वो वहां पहुच कैसे गए तो इससे क्या साबित होता है इससे ये साबित होता है कि जो मुस्लिम धरम के अंदर ये जो धारनाये चल रही है कि पुनर जनम नहीं होता ये एक जूटी अफवा फैला रखी है ये एक अपने आप को सच साबित करने के लिए एक जूटी अफवा फैला दी जिसके करण ये है कि पुनर जनम होता है पुनर जनम होता है 84 लाक योनिया भुगतनी पड़ती है ये सारी चीजे परक्रिया आम जीव के साथ होता है कुरान में कहीं ऐसा लिखा है कि पुनर जनम होगा या ऐसा कोई पुनर प्रमाने इसका कुरान मजीद के अनुसार अगर चला जाए तो सूर्य अम्या आयत नमबर 103 में लिखा हुआ है कि हम आस्मानों को पहले की तरह दुबारा लपेट देंगे कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा ये कह रहा है कि हम आस्मान और जमीन को दुबारा लपेट देंगे और हम ये करेंगे और ये करना भी जरूरी है और हम पहले भी कर चुके है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये परकिरिया चलती रहती है चलती रहती है चलती रहती है आप से जितने भी इस वीडियो के माद्यम से जो भी मुस्लिम भाई ये देख रहे हैं उनसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप मेरी बातों पे मत जाओ आप ये कुरान मजीद है और कुरान शरीफ है जो हमारे हजरत मुवंब ﷺ पर नाजिल हुई है आप इस किताब को आप हिंदी में इंगलिस में जो भी भासा के आप जानकार हो उसमें खरीद के आप इसको पढ़ के देखो और हमारे ग्यान जो हमारे बाख़वर संतरामपाल जी महराज ने जो ग्यान दिया है उसको मिलान करके देखो आपको एक परसेंट भी कहीं कमी नजर नहीं आएगी और इसी ग्यान के अधार इस कुरान मजीद के ग्यान के अधार पर आप जो मोलवी साब हैं जो काजी साब हैं उनके ग्यान को भी तुलना करके देखो आपको निरा निरी वो जूटे नजर आएंगे क्योंकि उन्होंने कसम खारक किया कि जो कुछ कहेंगे जूट कहेंगे जूट के सिवा कुछ नहीं कहेंगे अगर वो सचाई इससे पहले बता देते तो हम एक दूसरे के परती ये ना सोचते कि ये धरम गलत है या ये समाज गलत है, ये धरम गलत है, ये समाज गलत है किताबे सारी ही खुदा के बारे में बता रही है चाव वो पवितर कुरान सरीफ हो, चाव वो पवितर रिगवेद हो, यजरुवेद हो, सामवेद हो, अर्थवेद हो या पवित्र बाइबल हो या पवित्र गीता जी हो ये सारी किताबे ही कुरान और तोरे तिंजिल जबूर ये सारी किताबे ही खुदा के बारे में बताती है केवल एक ही किताब को सब कुछ समझ के बैठ जाना की केवल एक ही किताब हमें उस खुदा के बारे में बताएगी तो ये गलत है एक सब्जेक्ट के पास होने से आप ना तो आप अपना फ्यूचर बना पाओगे ना आप उस डिगरी को या उस सर्टिफिकेट को ले पाओगे जिस सर्टिफिकेट की आपको आपके फ्यूचर में जरूरत है तो हमें खुदा की अबादत इस संसार में इस जहान में इस सियतानी लोक में जरूरत है तो उसके लिए हमें सारे सब्जेक्टों को पढ़ना पड़ेगा और सारे सब्जेक्टों में पास होना पड़ेगा तब जाके हम उस खुदा के रास्ते को अपना सकते हैं और उस खुदा के भेजे हुए बाखबर की पहचान कर सकते हैं वो बाख़बर संत रामपाल जी महराद है जिनों ने कुरान मजीद पवितर गीता जी चारो वेद सभी सास्त्रों का जो गहरे से गूर से गूर ग्यान जो है हमें सिंपल वे में बता दिया ताकि हम उस खुदा की उस परवर्दिगार की उस अल्ल히 ताला की पहचान कर सके और उस की इबादध कर सके सर एक हमारा अगला सवाल आपसे है कि इसलाम धर्म के सबसे बिवादत मुद्दा है कि जो मास खाने का है जो बकरे काटने का है काटने का है मतलब कोई भी बड़ा सा बड़ा जानवर काट देते है तो क्या एक Allah ऐसी जाज़ा दे सकता है क्योंकि आल्ला के भी बच्चे जो जीव जनतु है वो भी Allah के ही बंदे हैं तो क्या आल्ला ऐसी जाज़ा दे सकता है इसलाम में कि वही आप बकरे काटो उंट काटो जो भी आता है गाय काटो तो क्या आपको लगता है और आप ये भी बताईए कि हजरत महुम्द जी जो हुए थे क्या उन्होंने कभी बकरे का कतल है उंट का कतल है गाय का कतल किया था सबसे पहले तो ये कुरुबानी जो है आने वाले समय में अगस्त में बकराईद आ रही है मुस्लिम समुधाय का त्योहर होता है मुस्लिम दर्म का तो ये बकराईद जो है हजरत इबरहाईम अलेशलाम एक पैगंबर हुए थे उनों को रात को सौपन आया कि कोई अधृश्य सक्ति उनसे ये कह रही है कि अपने सबसे प्यारी चीज को कुर्बान कर दे अब उन्होंने ये सोच लिया कि सबसे प्यारी चीज इंसान की उसकी उलाद होती है तो वो अपनी उलाद को लेके चल दिये चल दिये तो जहां उलाद को लेके चले तो वो जंगलों में गए बहुत सी जगए ये मिसाल आरे जंगलों में गए बहुत से ये कहता है कि वो पहाड़ों पे चले गए ठीक है किलियर किसी को पता नहीं पर अगर वास्तम आकिकत को देखा जाए तो वो जंगलों में गए थे अपने बच्चे को ले के और वो जंगल में ले जाके उसने अपने बच्चे को उल्टा लिटा दिया उल्टा लिटा के अपनी आखों में पट्टी बांद ली, वो पट्टी भी इसलिए बांदी कि उसका लगाओ था उसके अंदर, ताकि वो उसके उपर छुरी ना चला सके, जब उसने वो छुरी चलाए तो एक वाक्या आया है, जैसे according to मौलवी साब काजियों के साब आया है, कि वो छोरे बच्चे की गर्दन से हटके वो दुम्बे में जाके लगी, अब दुम्बे का मतलब लकडी का टुकडा भी होता है, दुम्बे का मतलब भेड़ भी होता है, भेड़ का बच्चा भी उन्होंने दुम्बे का मतलब, तो वहां कहते कि बेड़ का बच्चा जो है जिबह हो गया यानि कि भेड़ का बच्चा जो है की गर्दन कट गई अब वाकिया ये है अब इसमें ये कह दे कि जब से ये कुर्बानी का जो है वो चलने लगया पर हकीकत क्या है हकीकत ये था कि खुदा ने परिक्षा ली हजरत इबराहिम अलेशलाम की हजरत इबराहिम अलेशलाम की परिक्षा ली की सबसे प्यारी चीज़ को मेरी राह में कुर्बान कर दे उन्हों का गलत तरीका था उन्होंने अपनी बुद्धी से ये लगा लिया कि खुदा जो है मेरे बच्चे की कुर्बानी मांग रहा है यानि कि मेरे बच्चे का सर मांग रहा है तो खुदा को यदी मनजूर होता तो बच्चे का ही सर कटता तो इसका मतलब खुदा को कुर्बानी मन्जूर ही नहीं है ठीक है दूसरी बात ये अब आब आके आता है हमारे पैगंबर जो लास्ट एंट फाइनल है जो हमारे हजरत मुहम्मद स्लिल्लाहु अलेह वसल्लाम उनकी जीवनी में आप ये बता दो कि कबीर बोध के अंदर भी हमारे कबीर शाहिब स्द्गूर रामपाल जी महराज ने बता रखा है बाखबर संथ रामपाल जी महराज ने कबीर बोध के अंदर दिखा रखा है नभी मुहम्मद नमसकार है राम रसूल कहाया एक लाख असी की सोगन जिनों ने नहीं करद चलाया तो ये वाणिया बाख़बर संत्रामपाल जी महराज ने कबीर बोध के अंदर से हमें बताया है इसका मतलब क्या है कि उसने अपने जीवन काल के अंदर कभी भी किसी भी जानवर की जिवे नहीं करा किसी भी जानवर को कुर्बानी नहीं दी जब हम follow मुहम kopya को कर रहे हैं हम अपने नभी को follow कर रहे हैं तो नभी की बातों को हम कितना तवज्जू दे रहे हैं क्या ये कभी जिंदगी में हमने किसी मुस्लिम भाईउने सोचा है नहीं सोचा हम एक आयत पढ़ते हैं आउजब लाहिमन श्यतानी रजिम बिस्मिल्लाई रह्मानी रही बक्रे की गर्दन के उपर छुरी चला देते हैं इस आयत का मतलब क्या है कि शुरू करता हूँ खुदा का नाम लेकर जो बड़ा महर्बान और नहायत रह्म वाला है तो उस गर्दन पे जब हम इस आयत को पढ़के चला रहे हैं इस सूरे को पढ़के उसकी गर्दन पे छुरी को चला रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि क्या उस गुने का हगदार खुदा हो गया उस गुने का हगदार खुदा तो नहीं हुआ जब खुदा ने कुरान मजीद के अंदर या कुरान मजीद को बोले वाला खुदा या मुहमद साब की जीवनी के अंदर या मुहमद साब के पूरे जीवन काल में कहीं भी किसी भी चीज को कतल नहीं किया जाता था जिबे नहीं किया जाता था तो हम इन चीजों को क्यूं कर रहे हैं फिर हम यह सोचते हैं कि यह खुदा का आदेस है यह केवल हमारे मौलवी साब काजियों का आदेस है ना कि खुदा का आदेस है जिस दिन हम इस बात को स अपनी जिन्दिगी के अंदर और आने वाले यहां से जब हम इंतकाल होने के बाद जब हमें भुगतने पड़ते हैं वो कितना एक जो सरकल जो बाख़बर संतरामपाल जी महराज ने बता रखा है उसके हिसाब से यह हम ग्यान को अधार बना कर देखा जाए तो कितना बड़ की कुरवानी देने के लिए चले तो फिर सारा मुस्लिम समाज है तो जो वक्रीत पे जब कुरवानी का दिन आता है तो उस दिन अपने परवार के अपने लड़कों की कुरवानी क्यों नहीं देते हैं या अपने बग्रों की कुरवानी क्यों देते हैं सर आपने बहुत हराम बता रखा है, नाच ने गाने हराम बता रखे, फिल्में देखने हराम बता रखे, यहाँ तक की लेडिजों को सिंगार करना भी हराम बता रखा है वहाँ पर वो ये कह रहा है कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा या फिर वो निराकार सक्ती ये के रही है किभई वहाँ पर जा के किसी जो एक इबराहीम लेशलाम को स्वेपन आया और उसने अपने बेटे की कुरभानी देने के लिए गया और उसका बेटे की भी कुरभानी को मंझूर नहीं किया our gonna आ bail कि ऐ की गया गायगा ऐसा कुछ नहीं था को आदेस किया का ज 되सक कि को अधिन दैजा कुछी यह नहीं देता न Doncs खुदा की पहचान करके। मैराज की पहचान करके खुदाकी अबादत को ग्राइन करो और खुदाकी अबादत करके ऑर जन्त में सो साधाद खान जी मेरा आपसे सवाल अगला सवाल है क्या मास खाना, खुदा का आदिस हो सकता है जो पूरा मुस्लिम समाज मास खा रहा है, अप तो हिंदू भी खाने लगे हैं, ईसाई भी खाने लगे, इसाई तो खाते हैं और सिख्ष भी खाते हैं, तो जो पुरान में मास का दावा किया जाता है और कुरान का और अल्ला का जो रफ्रेंस लिया जाता है आप तो इसलाम में काफी आपका वजपन वहीं से गुज़रा हुआ है तो आप कैसे आप इस चीज़ को समझ रहा है जब से संद्राम पाल भी की सरण में आप आए हैं को मुसल्मान धरम के अंदर जो मास खाने का प्रावधान है और उसको मौलवी साब या काजी साब ये कहते हैं कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा मास खाने के लिए बोल रहा है सबसे पहले तो कुरान सरीफ एक आसमानी किताब पहली किताब नहीं है इस से पहले भी तीन किताब और नाजिल हो चुकी है इस जहान के अंदर जो की जिसके अंदर मास खाने का कोई आदेश नहीं है ठीक है उसमें भी उस खोदाने उस परवर्दिगार ने हमें फल खाने के लिए बोला गया है ठीक है जैसे तोरेत है इंजील है जबूर है जो के आज उनका रूपांतर बाइबल है ठीक है जिसमें ये बोला गया है कि उस खोदाने उस परवर्दिगार ने उस परमेशवर ने हमें फलदार विरक्स फलदार फल खाने के लिए बोला गया है मास खाने का आदेश जो है कुरान सरीफ के अंदर जो बताया गया है वो सैतान का है ना की खुदा का है आप एक बात मानिए हजरत मुहम्मद सहाब जो सबसे बड़े हमारे नभी थे उन से बड़ा मेरे के हाल में कोई सचा मुसल्मान इस जहान के अंदर नहीं है ना उन से जादा किसी उनके जैसी अबादथ करने वाला कोई है तो उन्होंने भी तो मास को नीच हुआ उनके एक लाक ऐस्टी हजार सिश्य हो गए उन्होंने मास को नीच हुआ जो कि हमारे बाख़बर संतरामपял увидеть महराज ने भी उनका रिफरेंस दिया है कि नभी मुहम्मद नमसकार है राम रसूल काया और एक लाक असी की सोंगत जिनों ने नहीं करत चलाया तो इसका मतलब यह है कि नभी मुहम्मद जो रसूल थे उनको उनके एक लाक असी हजार सिश्य होने के बाद युन्होंने मास खाने कादेश नहीं दिया और जितना भी आज का जो मुसल्मान समाज है वो हमारे मुहम्मद स्लिख लाहु के बताई हुए मारक पे चलता है ये बताते हमें मौलवी साथ बट उनके बताई हुए मारक पे चलने से पहले उनके जो करम है उन्होंने मास को नहीं काया और ये मुसल्मान काते है तो आप बताईए खुदा का आदेश का है अगर खुदा का आदेश तो मुहमद साब ने भी तो फोलो करना था अगर खुदा का ये आदेश होता ये सैतान का आदेश है ना कि खुदा का आदेश है कुरान में लिखा हुआ है तो आपको क्या लगता है कुरान में सेंतान आदिस कर रहा है देखो कुरान सरीफ जो है उसमें अगर कुरान सरीफ पूरी तरीके से ही कम्प्लीट बुक है तो कुरान सरीफ के बारे में कुरान सरीफ बोलने वाला खुदा ये नहीं कहता कि उस खुदा के बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो सबसे पहली बात तो अगर हम कुरान सरीफ को ही एक complete बुक मान के चलेंगे तो हम उस خुदा की अबादत का तरीका और उस खुदा के बारे में कभी जिन्दगी में हमें पता ही नहीं चल पाए गा उसके बारे में तो हमें ये फॉलो करना हे कि कुरान स्रीफ को बोलने वाला खुदा जो कि मुम्मद साहब को ये डारेक्शन दे रहा है कि किसी जिस खुदा के बारे में जानना चाहता है या जिसने आस्मान और जमीन जो कुछ इसके दर्मियाने छेह दिन में बनाया सातवे दिन तकरत बर जावी राजा उसके बारे में किसी बाख़वर से पोचwszy पोचक जर दे तो قुरान सरीफ का ग्यान तो बाई साब यही है कि قुरान सरीफ का ग्यान यही कहता है कि हमेह उस बाख़वर संतरामपाल जी महराज की तलास करनी जोए तो हमें सच्चे खुदा की इबादत करने का तरीका बताएगा जैसा कि आपने बताये हुई कुरान में सेटान निमाज खाने कादेश दिया तो सेटान ऐसा क्यों करता है सेटान इसलिए करता है क्युकि सेटान नहीं चाहता कि अपने site में वापिस जाए सेथान नहीं चाहता कि हम उस परवर्दिगार की पहचान कर ले सेथान नहीं चाहता कि हम उस बाख़बर संतरामपल जी माराज की पहचान करके उसके दुबारा बताए हुए भक्ती साधना को ग्रेंड करके और उस कबिर खुदा की इबादत करे जहां जाने के बाद जहां वो कबीर खुदा संद जन्नत में विराजमान है और जहां जाने के बाद हम इस दुबारा सैतान लोग में नहीं आएंगे यह सैतान चाहता है ताकि हमें वो मास अहारी बना दे आप एक बात बताओ आज के टाइम में सभी समाज के समुदाई के लोग मास खाते है यदि मुस्लिम समाज मास को छूता नहीं तो कोई भी धरम या समुदाई का लोग मास को नहीं खाता सहजाद जी जैसा कि आपने बताया कि जो कुरान है वो कम्प्लीट बुक नहीं है पांचो टाइम की नमाज पड़ी जाती है दो परकार के तोहर मनाए जाते हैं रोजे रखे जाते हैं ठीक है तो आप यह देखे इससे इनकी जिन्दगी में क्या बदला हुआ आया है और इससे इनकी जिन्दगी में क्या परेशानियां खतम हुई है इन से बड़े यही यही साधना जो है हजरत मुहम्मत ﷺ जो हमारे पैगंबर थे जो हमारे नभी थे जो खुदा के अकोर्डिंग टू मौलवी साब के खुदा के बहुत प्यारे रसूल थे वो भी यह जिन्दगी में फॉलो करते थे उनके जीवन काल में क्या हुआ पच्चीस साल की उमर में उनको चालिस वर्स दो बार विदवा हो चुकी आमिना बेगम के साथ उनका निकाह हुआ जिनके सामने उनके साथ संताने प्राफ्ट हुए जिनमें से जो तीनो लड़के उनके आँखों के सामने इंतकाल को प्राप्ट हो गए, पूरी जिंदगी उन्होंने दुखों का सा वैतित करने लगे, और इमान को फैलाने की पूरी कोशिश करी, और पूरी जिंदगी दुखों में वैतित करे, लास्ट में उनका जो जीवन था, उन्होंने अपनी ये लोजिक है कि जब उन्होंने इतनी परहषानियों का सामना करना पड़ा एक पैगंबर होने के नाते, एक रसूल होने के नाते, एक खुदा के नुमाइंदे होने के नाते तो आज ये मुस्लिम समाज ये क्यों सोचता है कि इनकी परेशानिया उस इबादत से ठीक हो जाएगी बाखबर संतरामपाल जी महराज जो है वो केवल मुस्लिम समाज को नहीं वो सभी को ये कहते हैं कि जो मुस्लिम समाज के पवितर गरंत है उसके अकोर्डिंग चलो और उसमें जो बताया गया है उस बाखबर की तलास करो वो बाखबर ही उस खुदा के बारे में बताएगा जिससे तुमारी सारी परेश्यान यह दूर हो जाएगी जैसे आज के ताइम में इतने कैंसर हो रहे हैं इतने रोग हो रहे हैं मुस्लिम समाज में मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा घर बचाओगा जहां दुखों का पाड़ ना होगा और आज जो बाखबर संत्रामपाल जी महाराज से शिशे जुड़ रहे हैं ना वो कोई हिंदू है ना कोई मुसलमान है केवल वो मानव है और उनको केवल बाखबर संत दिन के बाद मरने के लिए बोल दिया हो चाँ डॉक्टरों ने जवाब दे दिया हो भी आज पूरी तरीके से स्वस्थ हो रहे हैं यह है खुदा का करिशमा और आप एक तरफ नमाज पढ़ रहे हो रोजे रख रहे हो इद बक्राइद मना रहे हो मुरगे काट रहे हो बक् पतले आम कर रहे हो और उसके बाद में फिर आप सोचते हो कि आपके गर बरक्कत हो जाएगी। आपके घर को दुखों का पाड़ पूर जो है दुखों का जो दुख परेषानी आ रही है वो ठीक हो जाएगी। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। यह कम से ठान के हैं। यह इंसा समाज गलत है हम केवल ये बता रहे हैं जिस समाज के अंदर पहले दारू की दारू नहीं पिया सराब को हराम समझा जाता था सारी चीजों को हराम समझा जाता था आज उस पहले अगर सराब का हिस्सा किसी अंग पे गिर जाये करता था तो उस सरीर में से उस अंग को काट दिय शेया जाता था, जहांपर सराव को इतना हराम समझा जाता है, वहां पर इस तरह की मास्क खाना, या फिर असलील हरकते करना, या फिर डांस बाजी करना, या जो भी ये सानसारिक चीजे हो रही ये, उनको इन्वल करके, और ये कहएदे कि ये ख़ुदा का अदेस है, समाज में जो गलत कुरूतिया चल रही है हम समाज में जो गलत बाते चल रही हम समाज के अंदर जो गलत अपनी तरफ से जो बना रखी मन गनत कहानिया जो पाखंडी बना रखी है जो मन गनत मन माना आचरन चला रहा है उसको गलत साबित कर रहे हैं ना कि कि हम किसी धर्म को या किसी समाज को बदनाम कर रहे हैं हमारा धर्म और समाज से कोई वास्ता नहीं हम तो केवल ये बताते जीव हमारी जाती है मानव धर्म हमारा हिंदू मुस्लिम सिक इसाई धर्म कोई नहीं नियारत जो कि हमारे बाखवर संतरामपाल जी महराज का नारा है सर एक चीज़ और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो ये कुरान सरीफ का ग्यान है जैसे आप बतारे उबार बार की सैतान अगर अगर आपके पास में कुरान मजीद है तो आप उसको खोल के देखो आपको पांचवे पेज़ पे मिलेगा कि कुरान सरीफ उतरने का संग मलब कुरान सरीफ किस परकार उतारी गए थी कुरान सरीफ किस परकार नाजिल की गए थी सबसे पहली नाजिल हुई थी कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा अपना एक परिस्ता बेचता है जिसका नाम है जिबराईल अलेशलाम उसमें विवरन आता आगे तलके कि वह इतना कश्ट होता था इसमें कि मुहमद साहब खुद इस बात को बोल रहे हैं उसके अंदर कि इसमें उनकी जान सी निकल जाती है तो आप बताएए क्या ये खुदा का काम है आप एक रहम वाला एक तरह बोल रहे है आउजु बिलाहिमन सीतानी रजिम बिस्मिलाहि रहमानी रहे फुरू करता हूँ खुदा का नाम से जो बड़ा महरबान और रहम वाला है तो क्या ये रहम के काम है तो इससे ये साबित होता है कि खुदा जो कुरान सरीफ को बोलने वाला ग्यान है ये कुरान सरीफ को जो बोला गया है या नाजिल की गई ये वो बड़ा कष्ट दाइक था क्योंकि हजरत इबराहिम अलेहिसलाम सोरी हजरत जिबराहिम अलेहिसलाम जो थे उन्होंने सबसे पहले मुहम्मद साब को आके बोला इक्रा इक्रा का मतलब है कि तुम पढ़ो मुहम्मद साब ने कहा कि मुझे पढ़ना नहीं आता तो उन्होंने क्या करा कि उन्होंने कई तरीके अपनाए या तो उनके अंदर गुझ जाये करते थे उनके अंदर जिसम के अंदर चले जाये करते थे वो बोल दिया करते थे या फिर उनके अपने आप से चाती से चाती मिला लिया करते थे तो उनके सरीर के अंदर ऐसे प्रेतवत गुचने के बाद तो बोल दिया करते थे कई कई जगे तो मुहमद साब ने कुरान सरीफ के अंदर ये वाक्या भी आया है कि उनको इतना कश्ट होता था कि उनका ऐसा लगता था कि आज उनके प्राण ही निकल जाएंगे तो आप बताएए है कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा वो खुदा है या सैतान है या क्या है या आप खुद समझदार हो कि खुदा जैसे काम करता है और सैतान सैतान जैसे काम करता है सर जो मौलवी है जो विस भर में विस भर में जो मुस्लिम समाज फैला जो बड़े-बड़े मौलवी है तो क्या उनको आपको नहीं लगता है वो इन चीजों का आप समझना चाहिए जो बाख़वर संतरामपालजी जो ग्यान कुरान का खोल के बता रहे हैं तो क्या उनको समझने की जूरत है इस चीज को कि संतरामपालजी कुछ अलग बता रहे हैं या सही बता रहे हैं किया ये चीज उनों अने समझने कुछ इसकी तो मैं तो मेरी अगर बात अगर पूरा जहान सुने मैं तो ये को पूरा हिंदुस्तान इस चीज़ को सोचे पूरा हिंदुस्तान के पूरा वर्ड इस चीज़ को देखे कि वास्तम में बाखबर संतरामपाल जी महराज का जो ग्यान है वो और धरम गुरुवों के ग्यान से अलग क्यों है उसका रीजन क्या है सबसे पहली बात ये है कि जितने भी मुस्लिम धरम के अंदर मौलवी हैं काजी है अगर उनको बाखबर संत्रामपालजी महराज के ग्यान में कोई तुरूटी नजर आती है या फिर ये कहते हैं कि बाखबर संत्रामपालजी महराज को कुरान सरीफ के बारे में या कलाम-पाक के बारे में पूरी तरीके से नौलिज नहीं है या फिर उनके दिमाग में एक बहुत सी बाते चलती है कि ये हमारे धरम से नहीं है या फिर ये मुसल्मान नहीं है इनको हमारे धरम की नौलिज नहीं है तो मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि यदि ये बात है तो आज तक इन मौलवी साबों ने ये क्यों नहीं बताया कि तूरत फुरकानी आयत 52-69 में कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा मौम्मद साब को ये कह रहा है कि उस खुदा के बारे में किसी बाकबर से पूछ कर देग क्यों नहीं बताया आज तक आज तक क्यों इस चीज को इसको अंधेरे में रखा गया और आज बता दो कि वो बाकबर संतरामपाल जी महराज नहीं है कौन है अगर आज ये बता दे कि वो बाकबर संतरामपाल जी महराज नहीं है उसका परमानित कर दे तो हम उनके पास चले के बारे में ये बताया और सभी सदगरंथों का रिफरेंस लेके ये बताया कि गीता जी में ये लिख रहा है कुरान सरीफ में ये लिख रहा है तोरे तिंजिल जबूर किताब के अंदर ये लिखा हूँ आज तक इन्हों ने कुरान सरीफ के बारे में पूरा तरजुमा हमें पुरे तिन जिल जबूर उनके बारे में तक बता दिया तो इन्हों ने तो कुछ कहेंगे जूट कहेंगे जूट के शिवा कुछ नहीं कहीं शरेक पिक्रण डक्टर जाकर नाइक का भी बीच में आया था कि संतर रामपाल जी ही एक संत्य थे जो हिंदुस्तान में जो अंने डक्टर जाकर नाइक की चनौती को सुविकार किया था जो भहुत चैलेंज करते थे तो बाद में पिक्रन आया कि मुस्लिम समाज ने डक्टर जाकरनाय को अपने समाज से निकाल दिया तो वो मतलब काफिर है इस तरह की सारी चीज़े बात असामने आई थी तो जो उनकी डिवेट थी संतर रामपाल जी की और डक्टर जाकरनाय की जिसके माध्यन संतर रामपाल जी ने कुरान की बारे में डिटेल में बताया तो इस बारे में आप क्या समझते हैं क्या जो आज मुस्लिम उस चीज को देखके एगनोर करता है कि वह डॉक्टर जाकिर नेक तो काफिर है हम उसकी चीज़ें नहीं देखते हैं तो आप इसको कैसे क्लियर करोगे कि संतरामपाल जी दुखाया सही था या डॉक्टर जाकिर ने गलत था सबसे पहली बात तो सर आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं उस परवर्दिगार का बहुत सुकर गुजारू कि डॉक्टर जाकिर नायक के माध्यम से बाखबर संतरामपाल जी माराज ने हमें कुरान सरीफ का पूरा ग्यान समझाया अगर ये कहते हैं मुस्लिम भाई कि डॉक्टर जाकिर नायक जो है वहिसकार कर दिये गए है या डॉक्टर जाकिर नायक जो है निकाल दिये गए है या उनको काफिर घोसित कर दिया या whatever जो भी है मैं डोक्टर जाकिर नायक से कोई वास्ता नहीं है मैं ये कहता हूँ कि डोक्टर जाकिर नायक को क्यों देख रहे हो आप आप डिबेट में ये देखो कि संतरामपाल जी महराज ने वो बाखबर संतरामपाल जी महराज ने कुरान मजीद का ग्यान समझाया है कुरान मजीद को खोल के दिखाया है ना कि डोक्टर जाकिर नायक को खोला है कुरान मजीद के अंदर जो बाते लिखी हुई है कुरान मजीद के अंदर जो आयतों का तर्जुमा कर रखा है वो कुरान मजीद को खोल के दिखा है तो आप दोक्टर जाकिर नायक को क्यों मान रहे हो आप जो कुरान मजीद के अंदर बाते हो उनको तो मानो अगर आप मुसल्मान हो तो कुरान मजीद के अनुसार चलो आप डोक्टर जाकिर नायक के अनुसार क्यों चल रहे हो यह तो खुदा का लाक लाक सुकर है जो डोक्टर जाकिर नायक साब जी ने डिबेट के लिए अमंतरित कर लिया और एक बाख़बर संतरामपाल जी महराज जिसका किसी को नहीं पता था जिसका ये भी नहीं पता था कि वही वो एक मुस्लिम समाज चे नहीं क्योंकि हमें तो यही बताए गया था कि कुरान सरीफ को पढ़ने का दिकार केवल मुसल्मानों को पर एक बाखबर संतरामपाल जी महराज उन्हों ने एक ऐसे ग्यान को जो काफी सालों से कुरान मजीद के अंदर दबा हुआ था उसको सभी मुसल्मान भाईयों के सामने रख दिया और आज मुसलिम भाई ज्यान को इग्नोर करके डॉक्टर जाकिर नायक को पकड़े बैठा है और वो डॉक्टर जाकिर नायक को इग्नोर करके अगर कलाम पात कुराम सरीफ के ज्यान को पकड़ ले तो उसकी जिंदगी में चेंजिंग आ सकती है जैसे बाखबर संत्रामपाल जी महराज की नाम लेने से या सरन ग्रैन करने से या उसके द्वारा बतायों खुदा की इबादत करने से सबकी जिंदगी चेंज हो रही है उसी परकार उन भाईयों से भी मैं यही प्राथना करता हूँ मेरे यही दरखवास है कि आप भी डाक्र जाकर नाएक को इग्नोर करके जो बाखबबर संत्रामपाल जी महराज ने उस डिबेट के अंदर कुरान सरीफ के घ्ञान को खोला है उस घ्ञान को फोलो करके उस खुदा की पहचान करो और उस खुदा के बता हुए बाखबर की पह अब तो ऐसी बार आ रही है कि जिसको खुदा चाहिए न वो संत बाखबर संत रामपाल जी महराज की सरण में जाएगा क्योंकि आज का चा मुस्लिम समाज हो चा हिंदू समाज का बंदा हो चा किसी भी धरम का बंदा हो आज का जो मनुस्य है वो पढ़ा लिखा है शिक्सित है अनपड़ ही नहीं आ सकता अनपड़ता भी आएगी अनपड़ता के कारण ही आज लग मुस्लिम समाज जो है उस खुदा की पैचान नहीं कर पाया बढ़ आज जो यह समाज चला रहा है यह खुदा का लाख लाख शुकर है जो हम शिक्सित है उसको केवल यह देखके मत चलो कि डॉक्टर जाकरनाहीं के बरखास कर दिया है उसको यह मत देखो डॉक्टर जाकरनाहींक अपना रीफρένस दे रहे थे और संतरामपल जी ने उस कुरान सरीफ को पुरे जहान को दिखाया है पुरे मुसल्मान भाईयों को दिखाया है तो इससे यही सिक्षा मिलती है कि उस ज्यान को समझे उस बाखबर की पहचान करे और उस खुदा की पहचान करके उस बाखबर से बता हुए उस खुदा के भक्ति मारफ को अपना कर उस जन्नत में जाने की कोशिश करें सहजाब जी मेरा आप से अगला सवाल यह है कि जैसा कि आपने बताया बाखवर संतरामपाल जी अल्ला की जानकारी रखते हैं खुदा की सही जानकारी रखते हैं तो यह कैसे माना जाए कैसे पहचाना जाए कि संतरामपाल जी जो भक्त आपने ये नहीं देखा कि सहजाद जो है, जो मैं सहजाद जो हूँ, वो चलतो मैं कुरान सरीफ के अकोडिंग ही रहा हूँ, पर उसका रीजन ये है कि हमारी कुरान सरीफ के अंदर ये बताया गया है, और पवितर गीता जी में भी ये बताया गया है, अध्याय नंबर 17 के सल लोक नंबर 23 में ओम तत्सत, और इसी परकार आयत नंबर 42 के, आयत नंबर 42 के, आयत नंबर 1 में एन सिन काफ, जो ये तीनो साधना के बारे में बताता है, वो बाखबर होता है, और वो बाखबर संतरामपल जी महराज ने ही हमें बताया है, तो मैं चलतो कुरान सरीफ के ही according रहा हूं बट आप ये कहते हो कि मैंने मुस्लिम धरम को छोड़ दिया या मुस्लिम धरम को नहीं छोड़ा मुस्लिम धरम के अंदर जो साधनाय चल रही थी जो वास्तम में जो तरीका था इबादत करने का वो छोड़ा है और सचे खुदा का तरीका अपनाया है इसके लावा ना तो मैंने कोई धरम छोड़ा है ना मैंने कोई समाच छोड़ा है सहजार जी एक तरफ आप कह रहे हो कि आपने इस्लाम धर में नहीं छोडा है, दूसरी तरफ आप कह रहे हो कि संत राम पाल जी की द्वारत जो भक्ति है विदी आप वह कर रहे हैं जो कवीर सहाईब की वक्ति बताते हैं, तो आप कैसे सिद्द करोगे कि قुरान में जो लिख सरीफ के दुआरा बताएगे ही भक्ती मारक कर रहा हूं अगर किसी भाई को ऐसा लगता है कि सहजाद ने मुस्लिम धरम को छोड़ दिया सहजाद ने मुस्लिम धरम को नहीं छोड़ा सहजाद ने मुस्लिम धरम के अंदर जो पाखंड चल रहा था उसको छोड़ा है सामा जी क परकार अध्याय गीता जी कि अध्याय नमबर 17 के सलोग नमबर 23 में जो। given है ये तिनों जो किलियर बता देता तो उसको पाने की विदी भी एक है जो बाख़बर संत्रामपल जी महराज बताते हैं उसको पाने की विदी भी एक है जो बाख़बर संत्रामपल जी महराज बताते हैं वो खुदा भी एक बताते हैं उसको पाने की विदी भी एक बताते हैं और नियम भी एक बताते हैं और आप अपने सास्त्रों को पढ़ो और आप अपने गीता जी को और जितनी भी किताबे नाजिल हुए हमारी आसमानी किताब इनको पढ़ो और उस बाख़बर की पहचान करो उस तत्वदर्शी संत की पहचान करो अब खुदा को पाने की और प्राप्त करने की देखने की बात कर रहे हो जब कि इसलाम धरम है तो खुदा को बेचुन बोला गया है तो ये किसा अधार पर बोला गया है तो खुदा को कुरान सरीव में बेजून नहीं बताया गया है ये तो हमारे जो मौलवी साहब है जो काजी साहब है उन्होंने हमें ये बताया कि खुदा निराकार है या बेजून है खुदा ने तो कुरान सरीव को बोलने वाला है खुदा तो ये कह रहा है तो खुदा निराकार का है और दूसरा ये है कि इन्हों के पास में वो भगतिविदी है ही नहीं इनको भगतिविदी है ही नहीं कि जो ये खुदा को देख सके इन्होंने जो साधना जो इन्होंने अपने साधना जो चला रखी है पूजा करने का तरीका जो बना रखा है केवल मैं मुस्लिम धर्म के बारे में नहीं बता रहा है जितने भी धर्म है ये हिंदू मुस्लिम सी किसाई ये सभी खुदा को भगवान को ये इस्वर को निराकार मानते है इनका reason ये है कि इनको वो बाख़बर नहीं मिला ना इनको वो तत्वदर्शी संत मिला जो ये बता सके कि खुदा साकार है ना इनके पास वो भगती विदी जो ये बता सके कि खुदा साकार है ये जब इनके पास में ये भगती विदी नहीं थी तो इनसे जब पूछा गया कि सास्ट्रों का रिफ्रेंज दे के उस कबीर खुदा को साकार साबिट कर दिया तो ये कहरें कि खुदा फिर भी निराखार है तो इन्हों ने तो जी ये इकार रखिए है कि जो कुछ कहेंगे जूट कहेंगे जूट के सिवा कुछ नहीं कहेंगे वास्तम में कबीर जो है खुदा साकार है सर एक प्क्रण और आता है कि वहां पे जिन्दा महत्मा की बात आरी है कुरान में कि आप उस जिन्दा पर भरूसा रखो तो यह जिन्दा महत्मा जिन्दा कौन थे जो मौमद जी को मिले थे मौम्मस ﷺ जो हमारे प्यारे पेगंबर नबी थे जिन्होंने इसलाम धरम को फैलाया उनके बारे में एक वाक्या आता है कि मौम्मस साब को वो जिंदा महत्मा के रूप में मिले अब ये वाक्या क्या है ये वाक्या ये है कि जब मोहमद शाव जो थे अपने सिश्यों के साथ बैठे हुए थे तो क्या हुआ था कि एक मुसल्मान जो था अपने बक्रे बच्चों के साथ में जा रहा था तो एक तगडे बक्रे ने एक नौर्मल बक्रे को आपस में लड़ाई हो गया जिसकी कारणisen नौर्मल बकरा जो है वहीं इंतकाल को प्राफ्ट हो गया तो वो मुसल्मान रोने लग गया था जब वो मुसल्मान रोने लग गया था तो मुहमत साब बैठके जो साधना कर रहे थे उठके आया और बोले कि मुसल्मान होके रोता है तो उन्होंने उस बकरे के पीट पे हाथ थप थप पाया और उस बकरे को जिन्दा कर दिया ये वाक्या जब श्टार्ट हुआ था तो सभी उस बकरे चराने वाले ने सभी को सूचित कर दिया कि मुहमद सहाब ने जो है मेरे मरे हुए बकरे को जिन्दा कर दिया तो कोई भी बंदा उसकी बात पर विश्वास नहीं कर रहा था एक दिन मुकरर किया गया उस दिन मुहम्मद साब ने ये कहा था कि मैं एक गाय को काटूँगा और उसको दुबारा जिन्दा करूँगा तो वहाँ हजारों की संख्या के अंदर लोग बाग इखटे हो गए थे इस वाकिये को देखने के लिए तब वहाँ जब वह आयते तो मुहमद साब ने वो काट तो दी थी वो कट तो गई थी पर वो जिन्दा नहीं कर पाए तब मुहमद साब ने उस अल्ला कभीर को याद किया था ये व्याकिया सभी मुसलमान भाईयों को यदी नहीं पता तो मुहम्मद साब की जीवनी में पढ़ें और देखे वास्तम में हुआ क्या था तो जब वो जिन्दा महात्मा के रूप में मिले थे उनको वो जिन्दा महात्मा के रूप में मिले थे केवल मुहम्मद साब को दिखाई दे रहे थे और किसी को दिखाई ने थे इ इन्होंने आके मुहम्मद साहब की गाये को जिंदा किया और मुहम्मद साहब को बोला कि भगती करो खुदा की अबादत करो फिर भी मुहम्मद साहब किसी काणवस नहीं माने और उसके भगती से वंचित रहे गे। एक बत और है कि तोरे तिंजिल जबूर जो किताब है जो इसमानी किताब है जो कुरान स्रीफ से पहले नाजिल हुई है उनका रुपांतर बाइबल है जिसमें बोला गया है कि उस परमेश्वर ने उस इस्वरिय सक्ति ने उस परवर्दिगार ने छे दिन में स्रिष्टी पह कहीं भी मास खाने का प्रलफाटान बोला गया है तो वो खुदा का अधेस नहीं है उस खुदा ने तो छे दिन में स्रिष्टी को रचा साथ वे दिन तकत पर जा विरा जा उसका खुदा का अधेस नहीं है मिफाल के तोर पर यदी एक बाप एक मकान को 6 दिन में बना रहा है उसकी सारी चीज करके और 7 ओछ जिन उसकी चाबी अपने बेटे को दे के चला जाए और आगे चलके उसका बेटा उस मकान के नक्से को चेंज कर दे और उसका ही प्रावजान उसके बाप को दिया जाए है या उसका जो नकसा चेंज करा उसका जिम्मा उसके फिताजी को दिया जाए تو ये गलत है ये आगे चलके ये सैतान का लोग ता सैतान ने ये चीजे मांगी थी तो सैतान को सारी चीजे सुक्सवीदा देने के बाद वो कबीर परमेस्वर वो कबीर खुदा अपने उस जन्नत में जाके विरादमान होगे और उसके बाद में आगे चलके अगर किसी भी किताब के अंदर या किसी भी गरंट के अंदर मास खाने का प्रबधावन है तो वो सैतान का है नाकी कबीर खुदा का है उस सचे खुदा ने केवल हमें फल खाने के लिए बोला है और हरी सबजिया खाने के लिए बोला इसके अलावा सचे खुदा ने कुछ नहीं बोला बलकि ये जो आगे चलके उन्होंने इस जहान को सैतान को देखे क्योंकि सब को पता है जितने भी मुसलमान भाई इस वीडियो को देख रहे वो सब जानते हैं कि हम अपनी गलती की वज़े से इस लोक में आए और ये सैतानी लोक है उसके बारे में बाखबर संतरामपाल जी महराज बता रहे हैं और उनसे आईए और लाखों मुसलमान जो है हमारे वीडियो को देखके हमारे चैनलों को देखके हमारे जो बाख्बर संतरामपाल जी महराज के सत्संग को सुनकर केवल हिंदुस्तान के नहीं अधर कंड्रों के मुसलमान भी बुक मंगवा रहे हैं उन बुकों को पढ़के बाख्बर संतरामपाल जी की सरण में आ रहे हैं और लाखों जो करोडों कष्टों से दुखी थे उन कष्टों का निवारन बाखबर संत्रामपाल जी महराज की सरण में आके उनके हो रहे हैं और आप इंट्रू भी देख रहे हो तो मेरी जितने भी वीडियो को पर्मानित है उन बुकों को पढ़ो और एक सच्चे और अच्चे की पहचान अच्चे और गलत की पहचान करो और सच्चे खुदा की इबादत करो ताकि आपके घर में भी वो सुआरी सुख सुवीदा हो जो बाखवर संत्रामपल जी महराज की सरण में रहके जितने भी अन्यूनियाई ये बाखवर संत्रामपल जी महराज के हैं वो सारी सुख सुवीदा प्राप्त कर रहे हैं जो एक कबीर खुदा ही दे सकता है इसके अलावा कोई सैतान नहीं दे सकता मेरी आप से सिर्फ इतनी ही गुजारिश है डॉक्टर सहजाद खांजी आज हमारे साथ आपकी मुलाकात हुई आपने इसलाम धर्म की बहुत सारे पोइंट्स को किलियर किया अब हम अंतिम पड़ाओं में चलते हैं कि केवल जो एक मुस्लिम धर्म की बात नहीं है इसाई धर्म, पवित्र हिंदू धर्म और सिक धर्म ये चारों परकार के जो धर्म है इन चारों परकार के धर्म में जो साधना हो रही है उन साधना से मोक्ष नहीं है आप बाखवर उस तत्वदर्शी संत उस इश्वय सक्ति उस पैगंबर उस रहनुमा उस खुदा के भेजे हुए अवटार की पैचान करके बाखवर संत्रामपल्जी महराज की शरण ग्रैन करके उस कभीर खुदा की कभीर परमेश्वर की इबाधत करो तबी आपका मोक्स संभव है और मोक्स 100% आपका मोक्स होगा और जो बाखबर संत्रामपल जी महराज आपको बताते है नियम उस नियम को फोलो करो तो आपके घर में भी बरक्कत होगी आपकी रोजगार में भी बरक्कत होगी और आपके जिंदगी में जो भी दुख है वो भ करोगे तो आपका कल्यान होगा तो दर्सको आज आपने पूरा प्रोग्राम देखा इसलाम धर्म की सचाई जिसमें हमने अहम बिंदूओं पर बात की जैसे की पुनर जनम नहीं होता है या लावी चून है मुहमत जी इमास नहीं खाते थे तो जिस तरह की इसलाम धर्म में को हमने उजागर किया उस पाखंडवाद को उस पाखंडवाद का हमने खुलासा किया हम ऐसे ही प्रोग्राम करते हैं और एपिसोड लेकर आते हैं इसमें हम सभी धर्मों की सच्चाई बताते हैं दूसरा हमारा ये कोई मकसद नहीं है किसी की धर्म भावना को भढ़का या फुल डेवेट्स देख सकते हैं वहाँ पर संतर रामपाल्जी और डक्टर जाकरनाय की सिक्स पार्ट में डेवेट हैं अगर कुछ और भी जानकारी आपको अपने रेजन से लेने हैं तो संतर रामपाल्जी महाराच जी की वेबसाट www.jagatguru.orz.org पर जाकर विजट कर सकत हैं आप हमेशा जुड़े रहें ऐसे निए चैनल के साथ सच जो आप जानना चाहते हैं पहले तो आप चीने ये समझना पड़ेगा कि कुरान सिरीफ के बढ़ने वाले आज तक नहीं समझ से के कुरान सिरीफ में सूरत फुरकानी 25 आयत नंबर 52 से 69 यदि इनोंने समझा होत तो कुरान सिरीफ के ग्यान दाता को ये अल्ला हुआ अकबर नहीं कहते हैं क्योंकि वो तो खुद कह रहे हैं अल्ला हुआ अकबर की जानकारी तो कुरान सिरीफ का ग्यान दाता रखता ही नहीं एक बार आपको रूबरू करते हैं ये देखिएगा पवितर कुरान सिरीफ यह है कुरान शरीफ, यह है वह है इलामी किताब जिसमें कोई सिंद्धे गुंजास नहीं, यह कहते हैं इसमें जो लिखा फाइनल है हमारे लिए, कुरान शरीफ, और यह है सयानुवाद सटीपन, इसका अर्थ है सयानुवाद सटीपन, सास्त्री अर्भी पद्धती पर नागरी लिपी में, रुपान तरकार नंद कुमार अवस्थी, सेरवानी संस्क्रण, अब आगे देखते हैं, यह वही है जोंकातों, जो टाइटल पेज पर था, जिल्द पर था, यह देखिएगा, सेरवानी संस्क्रण है, प्रकास्ते के लखनव, किताबगर, मौसम भाग, सिताप रोड लखनव से, और यह आज का अनुवाद नहीं है, उन्नी सो उन्हेतर से चल रहा है, यह सत्रमा संस्क्रण, दोजार आठ ही स्वी में, कॉपी राइट्स, रौदिकार सुरक्षीते, लखनव, किताबगर, अपोजिट, ब्राइट मोटर्स, मौसम भाग, सिताप रोड लखनव पर, यह उनके प्रवन नंबर है, यह पर्थम स संस्क्रण, उन्नी सो उन्हेतर में सप्या था, यह विसाब लालो, लगबग चौरिस वर्स होगे, और सत्रमा संस्क्रण यह अब चुप्या है, मुद्रक है, गासपेल, प्रेश लखनव, अब हम आपको जिखाते हैं, यह है कुरान शरीफ, सूरत फुरकानी और पत्चिस, 604 प्रेश्ट पे, यहां दिये नेचे, यह एकाउन आयत यहां समाप्त होती है, यह बाउनमी सुरू होती है, फलात उतियल, काफिरन वैजाहिदूं बीही जिहादन कबीरन, यह कबीर सब्दा है, जैसे संस्क्रण में हलंत वाला एक्ट्रा लगाते हैं, तो यह कबीर सब् यह बाउनमी आयत में, और इन कानुमाद भी इन्होंने यहां कर दिया, यह तो अर्बी बासा में डेपी नागरी लखी है, यह एकाउनमी आयत समाप्त हुई, बाउनमी प्रहरम होती है, कुरान स्रीफ का ग्यान दाता, अपने नबी, अपने पैगंबर, हजरत मुम्मद को हिदायत दे रहा है, इंस्टेक्शन दे रहा के सुनो, तो ए पैगंबर, तुम काफिरों का कहान मानना, और इस कुरान की दलीलों से, यह मैं जो तुझे कह रहा हूं, उनका सामना बड़े जोर से करो, यह कबीर का अर्थ हिनों ने बड़ा कर दिया, यह जिहाद का अर्थ लड़ना नहीं होता, यह जिहाद जो है, लठ बजाना नहीं, यानि उनकी बातों मनी आना, कुरान स्रीफ का ग्यान दाता कहता है, कि इन काफिर नहीं मानते कि कबीर वो बड़ा बगवान है कोई, तो यह पैगंबर तुम काफिरों का कहान मानना, और इस कुरान स्रीफ की दिलिलों से उनका सामना बड़े जोर से करो, इन्होंने कबीर का अर्थ बढ़ा कर दिया, इसका अर्थ वास्तों में ये बनता है, कि कुरान स्रीफ का ग्यान दाता कहरा है, कि जो यह काफिर लोग हैं, यह नहीं मानते कि कोई बड़ा और भगवान है, इनके सब्दों में, तो कुरान स्रीफ का ग्यान दाता हजरत मौमदी से कह रहे हैं कि तैंभी इनकी बातों नाना इनके साथ संग्रस करना लड़ना नहीं संग्रस करना इनकी बात तू ना मानना अगर तेरी ना माननत है यानि आपकी बातों को ये काफिर नहीं मानने कि कबीर नामक सुप्रेम पाउर है वो अल्ह ताला है तो तु इनकी बातों में आ करके अपने इस अपने इस इतारत ग्यान को भूलना जाना छोड़ना नहीं अब क्या बता है तेखो तो ए पैगंबर यानि हजरत मौमद कुरान सुरीफ का ग्यान दाता कह रहा है तो काफिरों का कहान मानना और इस कुरान की दलीलों से यानि मैं तुझे जो संदेश दे रहा हूँ इस से उनका सामना बड़े जोर से करो इसका अरत यह है कि कबीर के लिए तु संग्रस कर उनकी बात ना मानना तु सची मान लेना अब आगे बताए इसका कलियर हुआ देखिए अब ये आपने बावन आयत पड़ ली अब तुर्यपन में कुरान स्रीफ का ग्यान दाता कहता ये कबीर जो बड़ा बगवान है वो वही है जिसने छे जनमा सरिष्टी रची और सातमा जन्तक्त पर जा बैठा है और जिसने सारी स्रीफ्टी रची सुसराल वाले बनाए बहु बेटी बनाई सब मनुस पैदा किये पर्थ्वी और आसमान के बीच में जो भी कंस्ट्रेक्शन है उसने ही की तो कुरान स्रीफ का ग्यान दाता तो रचनार भी को नहीं ये तो कोई और बता रहा है कि वो है सारी स्रीफ्टी का रचने वाला और वो अल्हा बड़ा है उच्छे दिन में स्रीफ्टी रच के साथ में दिन तक पर जा बैठा तो कुरान स्रीफ का ग्यान दाता वो अल्हा बड़ा नहीं है देखो अब हम 53 आयत पढ़ेंगे और वही है वो कबीर नामक अल्हा कबीर अल्हा बड़ा अल्हा वही है जिसने दो जरियाओं को मिला चलाया एक का पानी मीठा प्यास बुजाने वाला और एक का खारी कड़वा और दोनों में एक आड़ और मजबूत रोक बना दी और वही है जिसने पानी की बूंद से आदमी को पैदा किया फिर उसको साहिब नसब यानि किसी का बेटा या बेटी और सुस्राल वाला यानि किसी का दामाद बहु बनाया और तुम्हारा परवर्दिगार हर चीज़ करने पर सक्तिमान है अब चम्मन आयद पढ़ लिया हमने और काफिर अल्हा के सिवा ऐसों को पूझते हैं जो ने उनको नफ़ा पहुचा सकते हैं और ने उनको नुकसान पहुचा सकते हैं और काफिर तो अपने परवर्दिगार से पीठ दिये हुए हैं मुँ मोड़े हैं और ये पैगंबर हमने तुमको खुशकबरी सुनाने और सिर्फ अजाब से ड्राने के लिए भेजा है अब देखो विचार करो पुना तुमाओं जो हजरत मौमंद को पैगंबर बना कर भेजने वाला है वो तो ग्यान दे ही रहा है और वो किसी अन्य अल्ह ताला की जानकारी दे रहा है अल्हु अक्बर की बड़े वगवान की अल्हा कबीर की तो कुरान सिर्फ का ग्यान दाता अल्हा कबीर नहीं है आप देखो तो औरे पैगंबर हमने तुमको खुशकबरी सुनाने और सिर्फ अजाब से ड्राने के लिए भेजा है इन लोगों से कहो कि मैं तुम मजदूरी नहीं मांगता हाँ जो चाहे अपने परवर्दिगार तक पहुंचने की राह इक्तार कर लें और पैगंबर उस जिंदा पर वरुसा रखो जिंदा जो अर्बी भासा है उसमें जिंदा सब्द लिखा है उसका अर्थ जिंदा है जिंदा का अर्थ है क्योंकि ये जिन भी महापुरसों को मिले हैं वो अल्लाहु अकबर यानि ग्रेट गॉड है कम्प्लीट गॉड है वहां से चल कर आता है स्विम सह सरी राता है और जिंदा मात्मा का रूप बना कर अच्छे आत्माओं को मिलता है ये वेद गवाई देते हैं और आखों देखा संद गव आधनिये नानक साहिब जी को भी बेई नदी पर जिंदा मात्मा के रूप में मिले और आधनिये दादो साहिब जी को भी जिंदा बाबा के रूप में मिले आधनिये ग्रिबदा साहिब जी को गाउं चुड़ाने जिरा जिर हरियाना के खितों में चुड़ानी के खितों मे जो गव उतरा रहे थी वह सत लोग से आए प्रमात्मा जिंदा मात्मा के रूप में थोड़ी सी दूर पर आक उतर के उन से मिले उनको सच्खंड लेगे इन सब मात्माओं को फिर वापे छोड़ा तो इन सबी मात्माओं ने कहा के जैसे आदने गरिब्दा साहिब जे ने कहा के अनंत कोड बर महंड का एक रतीनी बार सत्गुर पुरुस कबीर है ये कुल के सर्दिनार हम सुल्तानी नानक तारे दाद्दू को उपदेश दिया जात जो लाहा भेद नी पाया हो का सीमा कबीर हुआ